सीवनी जिले की कोटवाली पुलिश ने शहर की वीनस लॉज से इंदोर और मंजाब के वेपारियों से एक करोड चालिस लाग का सोना चांदी और लाखोर रुपे की नगदी सहीद रासी जबत की है एसपी कम्रेस खरपुसे ने प्रेस कानप्रेंस कर मामले का परदा फस किया है एसपी पारुल सर्मा और कोटवाले टी आई महादेव नंगोतिया की टीम ने मुगबिर की सुचना पर वीनस होटल में देर रात दबीज देकर निमित कश्यप, मनोज गुजर, लली सोलंकी, निवासिज इंदोर और अवतार सिंग, मनप्रिस सिंग, तारन वर पंजाब से सोना चांदी जब तक किया है, एसपी ने बताया कि निमित कश्यप से 38,99,400 और 45,000 किलो चांदी के आबुसान और सिल्ली जब तक की गई, आवतार सिंगी कबजे से 995 ग्राम सोने के नए पुराने जेवराद और 6,75,000 रुपे के नगदी जब तक की गई है, होटल सरंचाल की भाग कोई मामरा सोद दिया गया है, शीव निसे में फोज अनसारी की रिपोर्ट, पुलिस को सुचना मिली थे, मुंबिर के जाए कि वीनश राच, ने कोछ लोग शंदी का वस्ता में रुके हुए है, इसकी तद्धिक है तुम राना कोटवाली की टीम को, ने वहाँ प जिसमें से कुछ तरणतारन पंजाब के निवाशी है और सेस लोग इंदोर के निवाशी बर निवाशी है, जब इसके फूस्ताच की गई तो उन्होंने अपने पास जो सामान था, कुछ कैस था, कैस और ज्वेल रही है, वो बतलाई, और जब उनसे दस्ताविश मांगे ग कि उनके पास उफलक नहीं थे, तो उफलक नहीं करा सके हो, तो संदीक दावस्ता पे जब सामगनी मिली तो इसको एक सो दो में जब किया गया है, और आगे की खायवई जानी थे, इसमें टोटल 45,64,000 जो है कैस मिला है, और 44 किलो चांडी है, आहूशन और सिल्ली दोनों ही मिला का है, और सिल्ली की कीमत लगवाग 20,00,000 रुपय है, और 1 किलो चार सब नाम सोना है, लगवाग 60,00,000 का, इसकार कुल मश्रुका जो हो जागा, एक करोड 40,00,000, और आगे की कारवाई के लिए, इंकाम टेक्स दिपार्टमेंट को इंफरमेशन दी जाएगी, पुलिस के जिन सदर्शों के दारा इसमें बहतर कारे किया गया है, वो फुलिस अदिक्षक के दारा इसमें उचित इनास दिलवाया जाएगा हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा चैनल SW24 News, हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, और पास में लगें टेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें